पाँच हज़ार share ये जाएगा। अगर मेरी बात मानोगे दोस्त तो होगी कमाई इतनी कि नोट गिनने के लिए कम से कम दस मशीन बैठाने पड़ेंगे। चलिए कौन सा स्टॉक है, कौन सा share है, किस सेक्टर का है, तो चलिए सेक्टर तो मैं बता दूं आपको। ये सेक्टर है दोस्तों N B F C, N B F C sector का स्टॉक है। N B F C sector का स्टॉक है, non banking finance corporation sector का स्टॉक है। और उसका नाम है, पहला नाम है दोस्तों, पहला नाम है एस बी आई कार्ड जी। अभी बहुत सस्ता है, मिट्टी का भाव है। अब ये अपनी रफ्तार पकड़ने वाला है, नहीं जानते तो जान लीजिए। और इसमें जो भी इन्वेस्ट किए हैं होल्ड कर कर एक भी stock don't sell of S B I card जी। और I must request to please don't sell any type of investor of S B I card. State Bank of India के एस बी आई कार्ड अगर स्टॉक आपके पास है दोस्तों, एक भी share बेचना नहीं। पाँच हज़ार के पार जाने वाला तैयारी कर चुका है और ये आराम से चलते चलते मस्त मौला हाथी की तरह घूमते घूमते कुत्ते भौंकते रहेंगे और हाथी जाता रहेगा। अब आइए दोस्तों, एक कुत्ते और हाथी की बात आई तो कुत्ते भौंकते हैं, हाथी जाता है, इसका मतलब जानते हैं क्या? जो कुत्ते भौंकते हैं, हाथ, हाँ कुत्ता भौंकता रहता है, हाथी जाता है। क्योंकि हाथी जो है दोस्तों, हाथी जो है आपको मैं बता दूं, हाथी जो रहता है वो ये, ये हाथी का ही हम आपको बनाने की कोशिश की है। तो हाथी जाता है और कुत्ता भौंकता है, जानते हैं क्यों? हाथी को बहुत दूर तक जाना रहता है और जो कुत्ते रहते हैं ना, वो कुत्ते का होता है कि चौराहे के कुत्ते रहते हैं, गली के कुत्ते रहते हैं, गांव के कुत्ते रहते हैं। और जैसे हाथी जाता है गांव में या शहर में या किसी मोहल्ले से होकर जाते गुजरता है तो लोग क्या करते हैं, हाथी को क्या करते हैं देखेंगे, सभी लोग प्रणाम करते हैं, प्रणाम करते हैं। और प्रणाम इसलिए करते हैं कि गणपति के प्रतीक है गणेश भगवान का। और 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 उसके बाद केले खिलाते हैं, फूल लाते हैं, जल चढ़ाते हैं और पानी पिलाते हैं। और और देखता है कुत्ता की सोचता है कुत्ता क्या सोचता है कि ये तो हम, आप बुरा मत मानिए दोस्तों, इसलिए कि share बाज़ार से जुड़ी हुई कहानी है और कहानी नहीं हकीकत है। तो वो कुत्ता क्या सोचता है कि अरे हम इतने, मैं तो गांव में रहता हूँ और मैं इतने सालों से गांव गांव में कई सालों से मैं रहता हूँ, हमें तो जो भी जहाँ जाते हैं तो ये डंडे मारते हैं और ये आया हाथी आज आया है, इसका कोई भी गांव में रहता भी नहीं है और इसको पूजा पाठ हो रही है। और ये और इसीलिए वो क्या करते हैं, उनको जलन के चलते वो भौंकना शुरू करते हैं। तो हाथी क्या कर सोचता है कि अगर हम इन कुत्तों से लड़ेंगे तो हमें तो बहुत दूर तक जाना है। और हाथी बहुत बुद्धिमान होता है दोस्तों, आपको पता नहीं चलता है, हाथी जितना बुद्धिमान पूरी इस धरती पे कोई जानवर नहीं है। तो वो क्या सोच कहता है कि ये कुत्ते जो हैं ये तो ज़्यादा दूर मेरे साथ जाएंगे नहीं, इसलिए कि हमें तो बहुत दूर तक जाना है और ये तो गांव में रहते हैं और गांव में ऐसे भौंक, जैसे गांव से बाहर हम निकलेंगे ये भौंकना बंद कर देंगे और फिर वही गांव में रह जाएंगे। तो ये गांव में रहने वाले, और कहावत है कि तालाब का मेढक जो है वो कुएं कुएं सॉरी कुएं का मेढक जो है कुएं में रहने वाला टर टर करके ख़त्म हो जाएगा उसी में। लेकिन जो दरिया समुद्र में जो जाने वाला, समुद्र की तरफ जाने वाला है, वो था जिसकी सागर जिसको बोलते हैं दोस्तों, उसको कौन रोक पाएगा और उसकी तो मंजिल कुछ और है। आ जाओ जिसको जाना है भोगते रहो। और ये दरिया ऐसा चीज़ है, सागर जो है कई हज़ारों नदियाँ इसमें मिलती हैं और फिर वो सागर कहलाना शुरू हो जाते हैं। मेरे कहने का मतलब है कि स्टॉक मार्केट में भी ऐसे लोग हैं दोस्तों, वो अपनी बाप की जागीर समझते हैं स्टॉक मार्केट को और वो सोचते हैं क्या कि हम जो कहते हैं और जो हम कहते आए हैं, जो हम सिखाते आए हैं और जो हम बताते आए हैं, अब तो हमारी कमाई तो बंद हो गई। और कमाई इसलिए बंद हो गई कि जो सच्चाई है वो सामने आना शुरू हो रहा है धीरे धीरे। और अब ये अगर हम नहीं सुधरेंगे तो वो कुत्ते की हाल हो जाएगी, हम तो गांव में ही रह जाएंगे और हाथी जो जाने वाला दूर तक वो तो निकल के चला जाएगा और जहाँ भी जाएगा, जिस गांव में जाएगा, जिस शहर में जाएगा, जिस गली में जाएगा, उसको तो मिलते, इसलिए कि वो लंबा चलने वाला है। तो लंबा चलने वालों को कभी भी कुत्तों से उलझना नहीं चाहिए दोस्तों। आप देखोगे देश के, हमारे देश के भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दुनिया कहते रहे, अपना काम करते हैं, करते रहेंगे और अपनी मंजिल को पाते रहेंगे। तो उसी लिए कहावत है दोस्तों, कुत्ता भौंकता है हाथी जाते हैं, भौंकते रहते हैं, बनाते रहो गठबंधन और ठगबंधन और और जो भी बंधन बंधन ये बनाते हैं इसलिए कि इन लोगों का खजाना तो खाली हो गया दोस्तों, और ये खजाना भरने के कोशिश में फिर लगे हुए हैं। तो 2024 में इन लोगों को कोई चांस नहीं देना है, 2029 में भी नहीं देना है, 29 के बाद सोचा जाएगा क्या करना है। इसलिए कि स्टॉक मार्केट को और दुनिया का देश को नंबर भारत को हमें पहुंचाना है और हमें भी अपनी एक वजूद खड़ा करना है कि हम एक आत्मनिर्भर भारत बने और हम एक ऐसा भारत के नागरिक कहलाएं जिसमें गर्व महसूस हो। और उस शब्द का नाम है दोस्तों, उस शब्द का नाम है विकसित भारत। और विकसित भारत तब होगी जब हमें इंडिपेंडेंस, हमें जो चाहो वो करो और देश के साथ साथ share बाज़ार की दुनिया का नंबर एक बनाने के लिए ज़रूरी है कि वैसे स्टॉक में पैसा लगाया जाए जो आप सुनिए दोस्तों, प्लानिंग क्या है। सरकार की इतनी बड़ी व्यवस्था प्लानिंग मजबूत है कि आप लोगों को शायद ही पता होगा। share बाज़ार में आप बता दीजिए, जिसका पेट भर गया है वो कितना खाएगा और नहीं खाएगा ना, तो उनको पेट भर गया है। तो वो पेट भरने का मतलब जो लार्ज कैप के हैं। अब लार्ज कैप के हैं, काम वही कर रहे हैं जो एक पैनी PennySto जिसको बोलते हैं, जो स्मॉल कैप के हैं। तो ये लार्ज कैप के जो कंपनी है वो क्या है, उतनी एक्टिव नहीं रहेंगी जितना कि ये स्मॉल कैप वाले रहेंगे। तो सरकार का एक ही टारगेट दोस्तों, और इसमें है पीएसयू स्टॉक, पीएसयू बैंक। अब पीएसयू स्टॉक में आ जाता है railway stock, defence stock, logistic stock, courier courier sector, courier stocks, transportations, infrastructure, engineering, computer, software, power, ये सभी स्टॉक जो है आपको किसमें आते हैं, दोनों में आते हैं, पब्लिक सेक्टर और पीएसयू दोनों में आते हैं। लेकिन पब्लिक और पीएसयू में अंतर क्या है वो आप जान लीजिए। पब्लिक सेक्टर में क्या है कि सरकार के अधीन होता है, जो भी सरकार जो कहेगी, जो कराएगी वो करेगी। तो पहले क्या था, 2008 में तो एक घोटाला हो गया, हर्षद मेहता कांड, आप लोगों ने पता होगा। 2008 में ये हो गया। उसके बाद एक तेलगी घोटाला, स्टैम्प पेपर घोटाला हो गया। उसके बाद कोविड नाइन्टीन हो गया। उसके बाद पीएनबी और यस बैंक घोटाला हो गया, तो इसके चलते स्टॉक मार्केट गिर गया। उसके बाद फिर एक बहुत बड़ा अभी दैविक प्रकोप आया, कोविड नाइन्टीन, चाइना जो है पूरी दुनिया को बर्बाद कर दिया, तो उसके में भी बहुत धराशायी हो गया। अब जो है सुधरा है स्टॉक मार्केट, जिसकी रफ्तार पकड़ने वाली है। और State Bank of India card, SBI card की बात बता दूं तो मेरे कहने का सब मिलाकर बात एक ही है कि Diwali में करना है कमाई तो उठा लो इस Diwali से पहले एसबीआई कार्ड, उठा लो पीएनबी बैंक, और उठा लो टाटा मोटर, और उठा लो इंडिगो फ्लाइट, इंटरग्लोब एविएशन। और अब जो मैं बताने वाला हूँ स्टॉक का नाम, आराम से देखते रहिए दोस्तों। चलिए अब थोड़ा सा इसमें हम टाइम लेंगे आपको, और टाइम इसलिए लेंगे कि आपको स्टॉक हमें लाना पड़ेगा जहां मैंने रखा है, और मैं रखता हूं फाइल्स में स्क्रीनशॉट करके, और ये आपको बताना ज़रूरी था मुझे।
चलिए, तो ये स्टॉक कौन सा है? दूसरा स्टॉक है दोस्तों टेक महिंद्रा। ये स्टॉक आपको मैं बता दूं 2100 जाने की तैयारी कर चुका है टेक महिंद्रा। इसमें कुछ भी डाउट नहीं है, इसके बारे में सोचना नहीं है। लंबे समय के लिए, लंबे समय के लिए लेना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया स्टॉक है, आप स्टॉक लेकर उठा कर रख लीजिए। टेक महिंद्रा थोड़ा सा नीचे आए, नीचे आए और उसके बाद फिर उठा कर नीचे आएगा का अब ये ऊपर चलना शुरू हो गया है। अशोक लीलैंड, अशोक लीलैंड जो स्टॉक्स है आपको मैं बता दूं ये भी तैयार है, आप लंबे समय के लिए ले सकते हैं और ये एक बढ़िया स्टॉक है जो आपको आने वाले समय में बढ़िया है। हिंद, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कल मार्केट खुलते ही, कल मार्केट खुलते ही उठा लो ये सभी स्टॉक जो यहाँ से वीडियो जो शुरू होता है। तो ये है आपको हिंदुस्तान पेट्रोकेमिकल्स, इसका नेशनल स्टॉक कोड में हिंद पेट्रो। दूसरा स्टॉक, दूसरा स्टॉक में आपको बीपीसीएल भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन जी कल मार्केट खुलते ही और रख लीजिए तीन साल इसको, बीच में आपको बहुत बड़ा भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन हो गया। उठा लो माल दबाकर कल से इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, और जिसकी चर्चा हम कर रहे हैं एक सौ बीस रुपया पर जाकर बेचना जब भी आए। ओएनजीसी ऐसा स्टॉक कभी जीवन में नहीं मिलेगा, आंख मूंद कर ये सभी स्टॉक कल मार्केट खुलते ही उठा लो, जिसको पैसा कमाई करना Diwali में। और अगर पैसा है दोस्तों तो Diwali रोज है। ओएनजीसी और दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कोल इंडिया, क्या गजब का ये सब स्टॉक है दोस्तों। और ये जब से ये मोदी सरकार आई है सभी सरकारी बैंक के सरकारी कंपनियां लोगों को मुनाफा कमाई करा रहे हैं। और लोग अब तो ऐसा कर रहे हैं कि एक एक स्टॉक में अब दस दस साल हम स्टॉक को बेचेंगे नहीं। जी दोस्तों, तो दस साल मोदी सरकार को और रहने देना है और दस साल फिक्स कर देना है। समझिए कि स्टॉक में रोज़ खरीदते रहना है सरकारी बैंक और पीएन, सरकारी बैंक, सरकारी stocks, railway stock, defence stock, power stock, energy stock, ethanol stock, green energy stock और एनसीसी।
एनसीसी उठा लीजिए माल, एक सौ दस रुपया आता है तो तभी उठाइए, ठीक है। और एनसीसी की बात करने आया हूँ इस समय, तो एनसीसी के ही करेंगे। और पूरा ये चार्ट एनसी रिलायंस इंडस्ट्रीज, अरे वाह, आंख मूंद कर कल मार्केट खुलते ही रोज़ उठाओ जब तक कि डबल नहीं हो जाता दोस्तों। और डबल होगा सभी के सभी ये सिर्फ और सिर्फ सात महीने में। जी हाँ, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। लेकिन अभी एक काम रह गया दोस्तों, वो बता दें हम आपको जी। अब नोट गिनने के लिए पैसा कहाँ से आएगा मशीन खरीदने के लिए, तो ये आपको स्टॉक लाएगा। और उस स्टॉक का नाम मैं ज़रूर बता दूं आपको कि इस स्टॉक का नाम क्या है। पहला stock R B N L, I R F C, I R C T C और S B I card B L. और जिसको पैसा कमाई करना है वो ज़रूर उठाएगा, होल्ड करेगा और होल्ड करेगा तो पाएगा दोस्तों। तो चलिए लाइक कर दीजिए, इतना मेहनत लगा। और कल मार्केट खुलते ही रोज़ खरीदो दीपावली तक और लाओ दस मशीन नोट गिनने के लिए। बाय बाय दोस्तों, लव you.